So hey learners, welcome back to Stock Dictionary. आज के वीडियो में मैं आपको support and resistance level draw करने का सही तरीका बताऊंगा। Support and resistance technical analysis में यूज़ किए जाने वाला एक कमाल का टेक्निक है, but still most of the beginner traders इसे गलत तरीके से यूज़ करते हैं, जिसकी वजह से उन्हें भारी नुकसान का सामना करना पड़ता है। सो बिना टाइम वेस्ट किए वीडियो को शुरू करते हैं। As a trader support and resistance हमारे लिए बहुत इंपॉर्टेंट होता है, क्योंकि जब प्राइस इन लेवल्स को अप्रोच करता है तब हमें यहाँ high win rate trade opportunity मिलती है। लाइक दिस एग्जाम्पल, यहाँ हमारे पास चार्ट में एक एरिया ऑफ रेसिस्टेंस है, जो कि प्राइस ऊपर जाता है और इस लेवल को हिट करके नीचे आ जाता है। सो अगर प्राइस वापस इस लेवल को अप्रोच करता है तो यहाँ एक हाई पॉसिबिलिटी होती है कि प्राइस वापस नीचे आ जाए। सो ये हमारे लिए एक पॉसिबल ट्रेड अपॉर्चुनिटी हो सकती है। एक कॉमन मिस्टेक जो एक बिगनर हमेशा करता है वो है बहुत सारे support and resistance chart पर ड्रॉ कर देना, कुछ इस प्रकार से, जो उन्हें बहुत कंफ्यूज कर देता है। Support and resistance आपके trading को सिंपल बनाने के लिए है, ना कि कॉम्प्लेक्स बनाने के लिए। ये इसलिए होता है क्योंकि जो बिगनर्स है वो सीक्रेट रूल्स को फॉलो नहीं करते, जो मैं आज आपको बताने वाला हूँ। तो हमारा जो फर्स्ट क्राइटेरिया है जो एक लेवल को सपोर्ट या रेसिस्टेंस बनाता है वो है मल्टीपल रिजेक्शंस। आइए एग्जाम्पल की हेल्प से समझते हैं। आपको यहाँ दिख रहा होगा प्राइस इस लेवल पर मल्टीपल टाइम नीचे जाकर वापस ऊपर आ जाता है, जो इसे एक पोटेंशियल सपोर्ट एरिया बनाता है। सो यहाँ हम एक लेवल ऑफ सपोर्ट ड्रॉ करेंगे कुछ इस प्रकार, और साथ ही साथ यहाँ आपको दिख रहा होगा प्राइस मल्टीपल टाइम इस लेवल पर ऊपर जाकर वापस नीचे आ जाता है, जो इस लेवल को एक पोटेंशियल रेसिस्टेंस एरिया बनाता है। सो यहाँ हम एक लेवल ऑफ रेसिस्टेंस ड्रॉ करेंगे कुछ इस प्रकार। ना अब आप सोच रहे होंगे इस चार्ट पर तो सही है, पर इस प्रकार के चार्ट पे हम support and resistance कहाँ से ड्रॉ करेंगे जहाँ अभी तक कोई मल्टीपल रिजेक्शंस नहीं है। तो ऐसे सिचुएशंस में आपको मेजर स्विंग्स को आइडेंटिफाई करना है और support and resistance level draw करना है, लाइक दिस एग्जाम्पल। सो यहाँ आपको दिख रहा होगा प्राइस इस लेवल तक ऊपर जाता है फिर नीचे आने लगता है, तो हम एक रेसिस्टेंस एरिया इस लेवल पर ड्रॉ कर सकते हैं। सेम डाउन ट्रेंड के लिए भी अप्लाई होता है। सो यहाँ आपको दिख रहा होगा अभी तक कोई मल्टीपल रिजेक्शन नहीं हुआ है, चूंकि प्राइस इस लेवल तक आता है और वापस ऊपर जाने लगता है। सो आपको जस्ट सिंपली एक सपोर्ट लाइन यहाँ ड्रॉ करना है। Rule number two, a line can be both support and resistance. आइए एग्जाम्पल देखते हैं। सो इस चार्ट पर आपको दिख रहा होगा हमारे पास यहाँ एक लेवल ऑफ रेसिस्टेंस है, चूंकि प्राइस इस लेवल से मल्टीपल टाइम रिजेक्ट होकर नीचे चला जाता है, जो इसे एक लेवल ऑफ रेसिस्टेंस बनाता है। नाउ यहाँ आपको दिख रहा होगा प्राइस अपने रेसिस्टेंस लेवल को ब्रेक करता है और वापस इस लेवल पर आता है और अब मल्टीपल टाइम रिजेक्ट होकर ऊपर चला जाता है। इसका मतलब जो ये लाइन है वो ब्रेकआउट के पहले रेसिस्टेंस का काम कर रहा था, वही लाइन अब ब्रेकआउट के बाद सपोर्ट का काम कर रही है। सो हमारा थर्ड और मोस्ट इंपॉर्टेंट क्राइटेरिया है वो है the level must be close to the current price. आइए एग्जाम्पल की हेल्प से समझते हैं।
तो यहाँ हमारे पास क्लियरली एक लेवल ऑफ सपोर्ट है और एक लेवल ऑफ रेसिस्टेंस है करंट प्राइस के आसपास। आपको ऐसे लेवल पर support and resistance draw नहीं करना जो करंट प्राइस से बहुत दूर है, लाइक दिस एग्जाम्पल। हालांकि ये भी support and resistance है, पर करंट प्राइस से काफ़ी दूर होने के कारण अभी इनका कोई काम नहीं है। सो हमें ऐसे लेवल पर support and resistance draw करना है जो करंट प्राइस के अकॉर्डिंग हमें मैटर करे, क्योंकि बहुत सारे लाइन हमें कंफ्यूज कर सकते हैं। आइए अब कुछ एग्जाम्पल्स देखते हैं। सो यहाँ हम एक सपोर्ट जोन ड्रॉ कर सकते हैं, क्योंकि प्राइस यहाँ मल्टीपल टाइम रिजेक्ट हो चुका है और ये करंट प्राइस के करीब भी है। और यहाँ हम एक रेसिस्टेंस लेवल ड्रॉ कर सकते हैं कुछ इस प्रकार। अगर आप ध्यान से देखो तो जो ये रेसिस्टेंस लेवल था वो पहले सपोर्ट था, फिर ब्रेकडाउन के बाद ये रेसिस्टेंस का काम कर रही है और ये भी करंट प्राइस के करीब है। सो बेसिकली आपको रेक्टेंगल बॉक्स से जोन क्रिएट करना है, क्योंकि सपोर्ट या रेसिस्टेंस कोई स्ट्रेट लाइन नहीं होती, ये एक जोन होता है। नेक्स्ट एग्जाम्पल देखते हैं। सो यहाँ हम एक रेसिस्टेंस लेवल ड्रॉ कर सकते हैं, चूँकि प्राइस यहाँ मल्टीपल टाइम रिजेक्ट हो चुका है और ये करंट प्राइस के करीब भी है। और यहाँ देखा जाए तो हम सपोर्ट के लिए एक असेंडिंग ट्रेंड लाइन ड्रॉ कर सकते हैं कुछ इस प्रकार। सो अगर आप लोगों को ट्रेंड लाइन ड्रॉ करना नहीं आता तो आप आई बटन पर क्लिक करके वीडियोस को देख सकते हो। एक और चार्ट देखते हैं। सो यहाँ हम एक लेवल ऑफ रेसिस्टेंस ड्रॉ कर सकते हैं इन दो पॉइंट्स को लेकर, जो कि करंट प्राइस के करीब है प्लस मल्टीपल रिजेक्शंस। और इस लेवल पर हम एक लेवल ऑफ सपोर्ट ड्रॉ कर सकते हैं करंट प्राइस के क्लोज विथ मल्टीपल रिजेक्शंस। एक और चार्ट देखते हैं। तो इस लेवल पर हम एक रेसिस्टेंस लेवल ड्रॉ कर सकते हैं, चूँकि जब प्राइस डाउनवर्ड मूव कर रहा था तब प्राइस इस लेवल पर सपोर्ट लेकर एक छोटा पुल बैक लेता है और फिर जब प्राइस इस लेवल को ब्रेक करता है तो प्राइस मल्टीपल टाइम इस लेवल पर रिजेक्ट हो जाती है। सो ये हमारा रेसिस्टेंस लेवल है जो करंट प्राइस के क्लोज है और ये हमारा एक पोटेंशियल सपोर्ट लेवल हो सकता है। सो बेसिकली इस प्रकार से आप level of support and level of resistance draw कर सकते हो। सो होपफुली गाइस आपको इस वीडियो से थोड़ी इन्फॉर्मेशन मिली होगी। अगर आपको हमारी वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगी तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए best of luck for stock journey.